हेलो एवरीवन, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से हम daily current affair की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम इस वीडियो में 1 जुलाई का करंट अफेयर देखेंगे। यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो join कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? भारत में प्रत्येक वर्ष 1 जुलाई को डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की याद में उनकी जयंती और पुण्यतिथि के अवसर पर राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। यह इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1991 में भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाने की घोषणा की गई थी। डॉक्टर विधान चंद्र रॉय कौन थे? ये एक चिकित्सक और स्वतंत्रता सेनानी थे। इनका जन्म 1 जुलाई 1882 को हुआ था और इनकी मृत्यु 1 जुलाई 1962 को हुई थी। ये पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इन्हें आधुनिक बंगाल का निर्माता भी कहा जाता है। क्या? इन्हें आधुनिक पश्चिम बंगाल का निर्माता भी कहा जाता है। ठीक है, अब दिवस की बात हुई है तो कुछ और हम दिवस के बारे में देख लेते हैं। 1 जुलाई को और कौन सा दिवस मनाया जाता है? भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना दिवस 1 जुलाई को मनाया जाता है। और 1 जुलाई को जीएसटी दिवस भी मनाया जाता है। जीएसटी कब लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू हुआ था। और 1 जुलाई को ही राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस भी मनाया जाता है। 4 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व ब्रेल लिपि दिवस मनाया जाता है। और 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस और 20 मार्च को विश्व खुशहाली दिवस और विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस, 21 जून को विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस, विश्व संगीत दिवस और विश्व योगा दिवस मनाया जाता है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस और 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। कुछ और डेट देख लेते हैं। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। कब? 16 सितंबर को। और 22 मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस अर्थात जल दिवस मनाया जाता है। कब? 22 मार्च को। ठीक है, और 24 मार्च को टीबी दिवस मनाया जाता है। इतने दिवस आप ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है।
हाल ही में ऑपरेशन कन्विक्शन की शुरुआत किसने की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश ने ऑपरेशन कन्विक्शन की शुरुआत की है। यह है क्या चीज? उत्तर प्रदेश में जघन्य अपराधों में लिप्त अपराधियों को कम समय में सजा दिलाने के लिए ऑपरेशन कन्विक्शन की शुरुआत की है, जिससे जो टाइम लगता था न्याय दिलाने में, इससे इस, इससे जल्द से जल्द न्याय दिलाने की बात कही गई है। इसके तहत पॉक्सो एक्ट, बलात्कार, हत्या, लूट, डकैती, धर्मांतरण और गोकशी वाले अपराधियों के खिलाफ गुणवत्तापूर्ण जांच कर पुलिस व अभियोजन विभाग संयुक्त रूप से न्यायालय में पैरवी करेगा, जिससे अपराधियों को कम समय में कठोर सजा दिलाई जा सके। ठीक है, अगला प्रश्न है, केंद्रीय कैबिनेट ने पीएम प्रणाम योजना को मंजूरी दी है, यह किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रासायनिक उर्वरक से संबंधित है पीएम प्रणाम योजना। केंद्रीय मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति ने पीएम प्रणाम योजना को मंजूरी दी है। ये इसका फुल फॉर्म क्या है? PM promotion promotion of alternative nutrition of agriculture management, इसके फुल फॉर्म है, ध्यान रखिए। पीएम प्रणाम योजना का मूल उद्देश्य क्या है? राष्ट्रीय उर्वरकों पर सब्सिडी के बोझ को कम करना है। इस योजना के अंतर्गत राष्ट्र रासायनिक उर्वरकों का राज्यों द्वारा रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कम करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। कुछ और योजना के बारे में देख लेते हैं। इसकी शुरुआत कब हुई थी? जनधन योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2014 में। स्किल इंडिया की शुरुआत 2014 में। मेक इन इंडिया ये भी 2014। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2015 में। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 2015 में। डिजिटल मिशन योजना 2015 में। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2016 में। नमामि गंगे ये भी 2016 में। खेलो इंडिया स्कूल गेम की शुरुआत 2018 में। जल जीवन मिशन 2019। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 2019। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना 2020। पीएम मित्र योजना 2021। स्माइल योजना 2022। अग्निपथ योजना 2022। पीएम श्री योजना ये भी 2022 और आरोग्य मित्र योजना ये 2022 में शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है, जू हालियांग को यूएनडीपी का उप प्रमुख नियुक्त किया गया है, उनका संबंध किस देश से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चीन। जू हालियांग का संबंध चीन से है। संयुक्त रा-, राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम अर्थात यूएनडीपी के नए उप महासचिव सचिव और एसोसिएट प्रशासक के रूप में चीन के जू हाओलियांग को की नियुक्ति की घोषणा की है। कौन किया है? संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने। यूएनडीपी की स्थापना कब हुई थी? 22 नवंबर 1965 की इसकी स्थापना हुई थी। यह संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी है और इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क, अमेरिका में इसका मुख्यालय है। अब चीन की बात हुई है तो चीन की राजधानी कहाँ है? चीन की राजधानी बीजिंग है और वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग चीन के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, इसमें कुछ और नियुक्तियों के बारे में देख लेते हैं। रोहित जावा हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ नियुक्त हुए हैं। रजत वर्मा डीबीएस बैंक के एमडी नियुक्त हुए हैं। हसमुख आधिया गिफ्ट सिटी के नए चेयरमैन बने। स्वामीनाथन जानकी रमन आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं। रवि सिन्हा रा के नए चीफ बने हैं। रवि सिन्हा। कमल किशोर चटवाल आईजीएल के नए एमडी बने हैं। और जनार्दन प्रसाद भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक बने हैं जनार्दन प्रसाद जी। अगला प्रश्न है, महिला कबड्डी लीग 2023 खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उमा कोलकाता ने महिला कबड्डी लीग 2023 का खिताब जीता है। पहला महिला कबड्डी लीग 2023 का खिताब उमा कोलकाता ने जीता है। ध्यान रखिए, पहला महिला कबड्डी लीग है। फाइनल मुकाबला कौन जीता, किसके बीच हुआ था? पंजाब पैंथर्स और उमा कोलकाता के बीच फाइनल मुकाबला हुआ था। और इस मैच, सभी match Shabab Al Ahli sport club में आयोजित किए गए थे। दुबई या दुबई में स्थित है। मैच 6 जून से 27 जून तक खेला गया है और विजेता को 1 करोड़ रुपए की राशि मिली है। ठीक है, कुछ करंट, स्पोर्ट के करंट अफेयर देख लेते हैं। आईपीएल 2023 कौन जीता है? चेन्नई सुपर किंग जीता है। और डब्ल्यूपीएल कौन जीता है? ये मुंबई इंडियंस ने जीता है डब्ल्यूपीएल। ठीक है, और फीफा अंडर सेवन विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इंडोनेशिया फीफा अंडर सेवन विश्व कप की मेजबानी करेगा। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 200 अंतरराष्ट्रीय मैच खेलने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और तलवारबाज भवानी देवी ने एशियाई चैंपियनशिप में कांस्य पदक अर्थात ब्रॉन्ज मेडल जीता है। मोगा सैंतीसवें नेशनल गेम का शुभंकर बना है, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में दुनिया के दूसरे सबसे बड़े सड़क नेटवर्क के निर्माण में भारत ने किसे पीछे छोड़ा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चाइना को भारत ने सड़क नेटवर्क के निर्माण में पीछे छोड़ा है। ठीक है, दुनिया भर में सबसे बड़े सड़क नेटवर्क के मामले में कौन पहले स्थान पे है? अमेरिका पहले स्थान पे है। अब भारत दूसरे स्थान पर पहुंच गया है, अर्थात अब चाइना तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। केंद्र सरकार ने पिछले नौ साल में लगभग चौवन हजार किलोमीटर नए राष्ट्रीय मार्गों की का जाल बिछाया है। भारत ने 1.45 लाख किलोमीटर सड़कों का निर्माण कर चीन को पीछे छोड़कर दूसरा स्थान हासिल किया है। पर्या सड़क मंत्री कौन है? नितिन गडकरी जी सड़क और परिवहन मंत्री हैं। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन अर्थात एनआरएफ की स्थापना के विधेयक को मंजूरी दे दी है, इसका अध्यक्ष कौन होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री एनआरएफ के अध्यक्ष होंगे। ठीक है, यह है क्या? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जून 2023 को संसद में पेश किए जाने वाले राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन विधेयक अर्थात एनआरएफ को मंजूरी दे दी है। संसद में मंजूरी के बाद यह संस्था अनुसंधान और विकास अर्थात रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा और विकसित करेगी। ठीक है, केंद्र सरकार मानसून सत्र के दौरान एनआरएफ बिल संसद में पेश कर सकती है। एनआरएफ का बजट पचास हजार करोड़ रुपए होगा। यह उच्च स्तरीय वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए रणनीतिक दिशा प्रदान करने वाला देश का एक प्रमुख निकाय होगा। पांच वर्षों 2023 से 2028 में इस पहल की अनुमानित लागत पचास हजार करोड़ रुपए बताई गई है। अगला प्रश्न है, किस लेखक को हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 दिया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा अतुल कुमार राय को यह पुरस्कार दिया गया। और डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को बत्तीसवां व्यास सम्मान दिया गया। इनकी रचना पागल खाना के लिए यह इन्हें मिला है। शिवशंकरी शिवशंकरी को बत्तीसवां सरस्वती सम्मान इन्हें मिला है, इनकी रचना सूर्यवंशम के लिए। दामोदर मौजो इन्हें सत्तानवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। ठीक है, अतुल कुमार राय को उनके उपन्यास चांदपुर चांदपुर की चंदा के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार के लिए इन्हें चुना गया है। ये वह एक हिंदी उपन्यासकार, पटकथा लेखक, संगीतकार और गीतकार हैं। ये रहे अतुल कुमार राय जी। नेक्स्ट है, साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 यह किसे मिला? सूरनाथ सिंह जी को यह मिला। इनकी रचना कौतुक ऐप के लिए यह इन्हें प्रदान किया गया। अगला प्रश्न है, किस राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलाई जाएगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हरियाणा राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलाई जाएगी। टिकाऊ परिवहन को अपनाने की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण कदम है। भारत में पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन जिंद से सोनीपत मार्ग पर चलाई जाएगी। कहाँ से? जिंद से सोनीपत यह चलेगी। हाइड्रोजन ट्रेन पारंपरिक डीजल इंजनों की तुलना में पर्यावरणीय लाभ प्रदान करती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में हेमिस महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लद्दाख में हेमिस महोत्सव का आयोजन किया गया। यह गुरु गुरु पद्म संभव की जयंती पर इसका आयोजन किया जाता है। यह सदियों पुराना मठोत्सव है और इसे विदेशी पर्यटकों के लिए यह प्रमुख आकर्षक केंद्र भी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2023 में दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, Vienna global liveability index 2023 में सबसे रहने योग्य शहर बना है। वैश्विक रहने योग्य सूचकांक 2023 के अनुसार वियना को 2023 के लिए दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर नामित किया गया है। इसे जारी कौन करता है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा इसे जारी किया जाता है। इसने स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा, स्थिरता, बुनियादी ढांचे और पर्यावरण सहित विभिन्न कारकों पर दुनिया भर के एक सौ तिहत्तर शहरों को रैंकिंग प्रदान की है। इस रैंकिंग में डेनमार्क का कोपेनहेगन दूसरे स्थान पर है और ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न तीसरे स्थान पर और सिडनी चौथे स्थान पर है। भारत के इसमें कौन-कौन शहर शामिल हैं? बेंगलुरु, अहमदाबाद, चेन्नई, नई दिल्ली और मुंबई इसमें शामिल हैं। नई दिल्ली और मुंबई को एक सौ इकतालीसवां स्थान मिला है और चेन्नई को 144 और अहमदाबाद को एक सौ सैंतालीस और बेंगलुरु को एक सौ अड़तालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। वियना, वियना <clears throat> कहाँ है? यह ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.